रामायण व महाभारत में वर्णित भौगोलिक परिस्थितियों व नदियों के विवरण से अनेकों स्थलों की पुष्टि की जा सकती है। इन जनपदों में अनेकों टीलों की खुदाई से प्राप्त प्राचीन बस्तुएं इनके महाभारत कालीन होने की ओर इशारा करते हैं, लेकिन ठोस सबूत न होने के बाद भी आस्था में कोई कमी नहीं होती। pihani हरदोई जिले में सबसे अधिक ऊंचाई पर बसा एक कस्बा है। यहाँ के भौगोलिक बैल्ट में अनेकों जंगल थे, जो शेष बचे हैं उसमें से एक pihani से 6 किलोमीटर दूर व हरदोई से लगभग 45 किलोमीटर दूर है। यहाँ एक प्राचीन आश्रम है, नाम है धोबिया आश्रम। प्रमुख पत्रकार व गायत्री प्रज्ञापीठ pihani के संचालक श्री अतुल कपूर से हमने धोबिया घाट के बारे में जाना।
तपोवन सिद्धाश्रम धोबिया हरदोई जनपद में pihani कस्बे के निकट एक ऐसा सुरम्य प्राकृतिक स्थल है जहां पर पर्वतीय अंचलों जैसी शोभा विराजमान है। यहां पर आने वाले आगंतुक यहां के जल स्रोत और प्राकृतिक वातावरण को देखकर अभिभूत हो जाते हैं। पिकनिक मनाने के लिए भी।
इसका नाम धोबिया क्यों और कैसे पड़ा नहीं पता, लेकिन कहते हैं यह धौम्य ऋषि का आश्रम था। धौम्य ऋषि देवल के भाई और पांडवों के पुरोहित थे। धौम्य आश्रम एक अति प्राचीन रमणीय स्थल है। यहाँ आकर मन में शांति का अनुभव किया जा सकता है। जंगल 20 हेक्टेयर क्षेत्रफल में फैला है। यहाँ जंगल की अनुपम छटा बिखेरते प्राकृतिक जल स्रोत है, जो गोमती नदी के सहायक जल स्रोतों के रूप में कार्य करते हैं। इस स्थान का खास आकर्षण यह प्राकृतिक जल स्रोत ही है। तपोवन से अनेकों प्रचलित महाभारत की कथाएं जुड़ी है। कहते हैं अर्जुन ने जमीन में तीर चला जल यहीं निकाला था। ये वही स्रोत है, इसका कोई ठोस प्रमाण नहीं है, लेकिन यह एक प्राचीन पौराणिक स्थल है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। महाभारत में जिन नदियों का विवरण है उनमें से एक गोमती नदी भी है। अब चूंकि धौम्य आश्रम में गोमती नदी का साक्षात स्रोत है, दूसरे जंगल में उपलब्ध पेड़ों को देखकर उनकी आयु का अंदाजा लगाया जा सकता है। ये हजारों साल पुराने महाभारत कालीन पेड़ ही होने चाहिए। इनका कार्बन डाटा टेस्ट किया जाए तो इनकी आयु का स्पष्ट अनुमान लगाया जा सकता है। धौम्य आश्रम उत्तर भारत में एक से अधिक जगहों पर है। ऐसा इसलिए है कि ऋषि मुनि भिन्न भिन्न जगहों पर आते जाते रहते थे।
जहां जहां ये जाते वहीं आश्रम बन जाते थे। farrukhabad में भी धौम्य आश्रम है, वह भी काफी बड़े टीले पर है। pihani के धौम्य आश्रम का हाल ही में पुरातत्व विभाग ने टूरिंग व्यवस्था कर इसका सौंदर्यीकरण कराया है। इससे इस जगह की महत्ता के साथ pihani को अपनी पहचान मिलेगी। अंदर के जंगली प्राचीन पेड़ पौधों की सुरक्षा सुनिश्चित की जानी अवश्यभामी है, अन्यथा इस प्राचीन स्थल की दुर्गति हो सकती है। इस प्राचीन धरोहर को जीवंत व सुरक्षित रखने में आसपास रहने वाले लोगों का भी दायित्व बनता है।